तो यह नोट करने वाली बात है कि यहां पर विद्रेप्लेस्मेंट दिया गया है तो with replacement अगर दिया गया है तो इसमें binomial distribution का formula लगाया जा सकता है to find this probability distribution of number of defective bulb तो इसमें जो distribution बताना है वो है number of defective bulb का तो सबसे पहले आपको random variable define करना होता है तो random variable में हो सकता है out of these four bulbs आपका एक भी bulb defective नहीं आया क्योंकि इस समय situation क्या है कि आपके जो good bulb है इसके अंदर वो है total आपके 24 और आपके defective bulbs कितने हैं जो कि दे रखा है उसमें defective bulb कहां दिया हुआ है यहां दे रखा है यह लोकर defective bulb यहां दिया हुआ है तो 6 आपके defective bulb है तो आपने 4 bulb का sample उठाया out of these 30 bulbs तो 4 bulb का sample आपने उठाया तो उसमें दिया गया है कि आपको बनाना है probability distribution for the defective bulb तो हो सकता है कि पहला दूसरा तीसरा चोटा कोई भी bulb defective में आया सारे के सारे good bulb में से आ गए या हो सकता है उनमें से कोई एक आ गया या हो सकता है उनमें से 2 आ गए तीन आ गए या फिर यह भी हो सकता है कि चारों के चारों defective आ गए तो अब आपको इसकी probability distribution बनानी है तो इसमें हम binomial distribution लगा सकते हैं क्योंकि with replacement है आप bulb निकालते हो और उसके बाब उसको वापिस रख देते हो तो defective bulb आने की probability हम उसको success के रूप में define करेंगे तो यहाँ पर हमारी success define हो जाती है success को बोलते हैं P और यह आपर define किया जा सकता है आपके total bulbs को नीचे रहेंगे 30 और आपके defective bulbs कितने हैं 6 तो 1 upon 5 हो जाएगा simplify करके failure अगर आपको पता करना है failure होता है 1 minus P तो इसको आप सोल कर लिजिए 1 minus 1 upon 5 जो की हो जाएगा 4 by 5 अब एक एक करके हमारा सबसे पहले हमें binomial distribution का formula लिखना है तो P x equals to R इसका formula होता है n c r p raised to the power r and q raised to power n minus r अब यहाँ पर आप पहले एक n को define कर लिजिए n हमारा देखिए यह maximal कितना है या फिर कितने यह जो draw किये गए है yes यह 4 है ठीक है तो सबसे पहले हमें निकालना है P x equals to 0 यह हमारा n n जो की हमारा total total हमने कितने bulbs निकाले 4 c 0 success की power success की power 0 और failure की power आपकी 4 हो जाएगी तो 4 upon 5 देखिए पहले हम निकाल लेते हैं और फिर simplification और एक एक करके कर लेंगे तो यह सब हम निकालेंगे यहाँ पर हम निकालेंगे P x equals to 3 का यहाँ पर निकालेंगे P x equals to 4 का तो एक एक करके लिखते हैं यहाँ पर बनेगा 4 C 1 यहाँ बनेगा आपका 4 C 2 यहाँ बन जाएगा आपका 4 C 3 और यहाँ बनेगा 4 C 4 यहाँ पर 1 upon 5 यहाँ भी रहेगा यहाँ भी 4 upon 5 रहेगा एक पावर हो जाएगी यहाँ पर 3 हो जाएगी 1 upon 5 की पावर 2 हो जाएगी यहाँ पर आपकी 2 हो जाएगी 1 upon 5 की पावर यहाँ पर 3 हो जाएगी यहाँ पर 4 by 5 की पावर आपकी 1 हो जाएगी और यहाँ पर 1 upon 5 की पावर 4 और यहाँ पर 4 upon 5 की पावर 0 तो अब एक काम कीजिए एक एक करके calculate कीजिए और मुझे बताईए कि क्या result आ रहा है इसका result उपर लिख देंगे और इसका result नीचे लिख देंगे calculate कीजिए और बताईए इसका result आ रहा है 256 अपॉन 625 अब इसका बताईए तो देखे सभी में एक बात तो शोर हो गई कि 625 तो सभी के नीचे आना ही आना है 625 625 अब देखें नेक्ट यहां पर क्या रहा है यहां भी 256 आ गया यहां पर calculate कीजिए 96 ही आएगा और यहां पर आपका आजाएगा 4, 4C3 आपका 4 होता है यहां 16 आजाएगा 4C4 आपका 1 होता है तो यहां पर केवल 1 आएगा आपका क्याम से सही आया है की नहीं आया है उसका तरीका है चेक करने का आप यह सभी add कर लीजिए और देखिए अगर इन सभी का total आपका 625 अगर आ रहा है तो आपका यह जो values निकल का ही है सही है तो एक rough में आप कहीं चेक कर लेते हैं हम यहाँ पर चेक कर लेते हैं की न सभी का total 256 प्लस 256 प्लस 96 प्लस 16 प्लस 1 कितना आ रहा है अपर 625 यह आ रहा है तो इसका मतलब यह हमारा सही है ठीक है तो यह हमारा probability distribution आप इसको finally आप answer के अंदर लिखेंगे तो answer के अंदर कैसे लिखना है मैं आपको बता जाता हूँ तो उसके लिए सबसे पहले आपको एक table बनारी होती है यहाँ पर लिखेंगे आप x उसके नीचे लिखेंगे आप px यहाँ पर values रखेंगे आप 0 1, 2, 3 and 4 तो 0 के लिए हमारा आ था 256 प्लस 625 इसके लिए यह आया था 625 और इसके लिए आया था 96 पॉन 625 16 पॉन 625 and 1 पॉन 625 तो यह हमारा answer है इसी तरह से आपको exam में दे represent करने है एक बार मैं आपको revise करा जेता हूँ कि किस तरह से आप यह 4C0 4C1 4C3 C और C4 यह आप किस तरह से असानी से निकाल सकते हैं तो उसके लिए pascal triangle लाओ का माहल प्ले सकते हैं यह आपका 1 111 इस तरह साफ बनाते हैं पिर यह 1, 2, 1 यह इन दोनों का sum है यह आप है फिर 1 इन दोनों का sum या 3 इन दोनों का sum या 3 है 1 और इस तरह से इन दोनों का sum यह आपका 4, इन दोनों का sum 6, इन दोनों का sum 4 यह और यहाप पी इन दोनों का sum 5, इन दोनों का sum 10, इन दोनों का sum 5, 1 तो यह जो triangle है आपका pascal triangle ना कहलाता है इसके अंदर मैं आपको बताता हूँ सबसे बाले जब नीचे वाले C शुरू कर देते हैं तो यह जो value होती है आपकी यह value होती है आपकी 5C0 की यह होती है 5C1 की यह होती है 5C2 की 5C3 की 5C4 की यह आपकी 5C5 की और यह जो आपकी value है यह आपकी value है 4C0 की इसी तरह से 4C1 की यह 4C2 की यह 4C3 की और यह 4C4 की value है इस तरह सोब आप pascal triangle ना की help से आप बिनन इनको factorial की मदद से calculate किए आप directly pascal की help से आप यह values को easily find कर सको आप अशार की आप लगनेशों ओगने की इस तरह से लिए 5C3 की अपनीश में भू हो चलकी पूल यह आपकी इस खाईवाण